Hello beautiful Geminis, happy new year. तो आज हम करने वाले हैं 2023 की प्रिडिक्शन। चलिए देख लेते हैं। बहुत सारे कार्ड्स आए हैं आप लोगों के लिए टैरो टैरो कार्ड से। तो पहला है three of pentacles, hangman, five of pentacles, ace of rods, justice card and bottom of the deck magician card. तो यहाँ पे थ्री ऑफ पेंटिकल मीन्स आप बहुत ज़्यादा हार्ड वर्किंग करते हुए नजर आएंगे। आप लोगों की प्रशंसा भी होगी आपके हार्ड वर्क के लिए। आप बहुत ज़्यादा इन्वेस्ट करेंगे अपना टाइम, अपने एफर्ट्स, जो भी आपका काम है, ठीक है। आप कुछ क्रिएटिव करना चाहते हैं, कुछ बनाना चाहते हैं, कुछ स्टेबल you know financial चीज़ों को गेन करना चाहेंगे, ऐसा आप लोगों का गोल रहेगा 2023 में हैंगमैन। लेकिन हो सकता है स्टार्टिंग ऑफ द 2023 आपको लगे कि आप स्टक हैं, आपकी जो इतनी मेहनत है वो आपको वो कंटेंटमेंट नहीं दे रही है, क्योंकि फाइव ऑफ पेंटिकल शो कर रहा है कि आप जितना चाहते हैं, जितनी आपको आपकी डिज़ायर है उसके हिसाब से आपको उतना फल नहीं मिल रहा। आप बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा एफर्ट और मेहनत कर रहे हैं, आपको स्टकनेस फील हो सकती है starting of 2023। But the good thing is कि ace of rods showing your passion towards your work, right. तो आपका जो काम है उसको लेकर आप जितने पैशनेट हैं और जितना हार्डवर्क आप डाल रहे हैं, मजीशियन कार्ड आपको इस चीज़ की एनर्जी देता है, इस चीज़ का आपको you know वर देता है कि आप कुछ भी मैनिफेस्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे अगर आप इन नेगेटिव सिचुएशन, ये दो जो कार्ड शो कर रहे हैं कि ठीक है आप बहुत मेहनत करेंगे और आपको उसके अकॉर्डिंग डिजायर्ड जो फल है वो नहीं मिलेगा, तो आप डिसअपॉइंटेड हो सकते हैं, नेगेटिव थिंकिंग कर सकते हैं, बट वो नेगेटिव मैनिफेस्टेशन को इन्हांस करेगी। तो दो टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री जो है bottom of the deck magician का कार्ड है, तो जो भी आप सोचेंगे, जिस एनर्जी में आप रहेंगे, पॉजिटिव में या नेगेटिव में, वही चीज़ें मैनिफेस्ट होना स्टार्ट हो जाएंगी आपकी लाइफ में। तो मेन आपको एडवाइस यही है कि आप अपनी एनर्जी को, अपनी थॉट्स को जो है वो पॉजिटिव रखें, ताकि पॉजिटिव मैनिफेस्टेशंस हो सकें और आपको new beginning ace of rods की एनर्जी मिले, जस्टिस, और आपको आपका ट्रू कर्मा मिले, आपको जस्टिस मिले, आपको फेयर जो थिंग्स हैं, जितनी आप मेहनत कर रहे हैं उसके अकॉर्डिंग आपको उतना ही फल मिले, राइट। तो यहाँ पे जो मेन चीज़ है कि आप मजीशियन है, मजीशियन एक ऐसी पावर है जिसको हैंडल करना आना चाहिए, तो आप लोगों को हैंडल करना आना चाहिए। खुद को पॉजिटिव रखना भी एक अपने आप में बड़ा टास्क है, तो खुद को पॉजिटिव सिचुएशन चाहे नेगेटिव हो फिर भी अपने आप को पॉजिटिव रखना, that is a task and जो कि आपको करना होगा। That's the advice from my side. So next हम देखेंगे एडवाइस और क्या है आप लोगों के लिए। Fire, strong emotions, passionate feeling. आप बहुत ज़्यादा अपनी चीज़ों को, डिज़ायर्स को, पार्टनर को लेकर बहुत ज़्यादा फायरी फील करेंगे, पैशनेट फील करेंगे, राइट। तो एक ये एनर्जी रहेगी। Cobweb, protected from negative forces beyond your control. तो जो भी नेगेटिव ईवल आई है या जो लोग आपसे जलते हैं उनसे आप प्रोटेक्टेड हैं, आपको उससे डरने की ज़रूरत नहीं है यहाँ पे। Broken wish wand, wish will not be granted. तो या there is a situation in 2023 कि आपको लगेगा कि जो मेरी विश है वो मुझे ग्रांट नहीं हुई, उसकी वजह से आप लोग जो है नेगेटिव थिंकिंग कर सकते हैं। बट आपको नेगेटिव थिंकिंग ज़रा उनको पॉजिटिव करना होगा अगर आप चाहते हैं कि चीज़ें आप लोगों के लिए टर्न अराउंड हों, क्योंकि the power in your hand, you have to be stay focused and positive. And the last message is barrel, You feel something is lacking in your life, perhaps love, money और गोल्स। या डेफिनेटली आप लोगों को 2023 की स्टार्टिंग में लग सकता है कि there is something is not like giving you contentment. जो चीज़ें हैं वो आपको कंटेंटमेंट नहीं दे रही हैं, आपको भरा हुआ नहीं फील कर रही हैं, ठीक है। तो स्टार्टिंग में चीज़ें ये हो सकती हैं। And the last message, fair man, women, fair complexion, grey blonde hair. तो ऐसा कोई इंसान हो सकता है, उसको लेकर आपको थोड़ा कॉन्शियस रहने की ज़रूरत है, जो इंसान फेयर हो या उसके हेयर्स ब्लॉन्ड हो, जो कि हो सकता है आपको सही सलाह ना दे, तो आपको अपने खुद की डिसीज़न लेने हैं, किसी और के नहीं। एक और एडवाइस कार्ड है दूसरे कार्ड डेक से, connect with nature, you are rejuvenated and inspired by spending time outdoors. अगर आप टाइम ज़्यादा से ज़्यादा नेचर के साथ स्पेंड करेंगे तो जब भी ये डिसअपॉइंटमेंट वाला फेज़ है अगर आपको हॉन्ट करे, ठीक है, आपको प्रॉब्लम दे, तो आपको क्या करना है, आपके लिए बेस्ट जो मेडिसिन है जब भी आप नेगेटिव फील करें, then go to the nature. Nature जो है वो आपको ग्राउंड करती है, नेचर जो है आपको हील करती है। तो नेचर के पास जाके जो है आपको थोड़ा टाइम आउटडोर स्पेंड करना है अलोन, वो आपको फिर से एनर्जी से फुल कर देगा। चलिए देखते हैं आपके पार्टनर की एनर्जी कैसी रहेगी आप लोगों के लिए 2023 में। So first card is am I good enough for you. तो आपके पार्टनर को कुछ इनसिक्योर इश्यूज हो सकते हैं, insecurity, right. I am burning with passion for you. ये इंसान बहुत ज़्यादा पैशनेट, uh, थोड़ा सा पोजेसिव हो सकता है आपको लेके, बहुत ज़्यादा पैशन फील करने वाला होगा आपका पार्टनर आपको लेकर। That's why इनको थोड़े इनसिक्योरिटी इश्यूज भी रह सकते हैं। You are healing my soul but it is a work in progress. तो आप किसी ना किसी तरीके से अपने पार्टनर को हील भी करते हैं, ठीक है। And the last message is you are so precious to me. तो आपका पार्टनर आपको, अ, you know खोना नहीं चाहता किसी भी कीमत में, बहुत ज़्यादा पैशनेट है आपको लेकर, आपको सिर्फ अपने लिए रखना चाहता है। सो बहुत ज़्यादा ओवर प्रोटेक्टिव हो सकता है 2023 में, ऐसी एनर्जी हो सकती है आपके पार्टनर की। तो ये थी आप लोगों की रीडिंग फॉर 2023। कैसे लगी कमेंट सेक्शन में बताइएगा। Okay friends, bye bye.